अखिर कब तक अखिर कब तक इस देश का भारतिय मुसल्मान अपने उपर हो रहे अत्याचारों के न्याय पाने के लिए सब्सक्राइबर तो यौ वोई जैद रशीदी चैनल सो गाइस फाइनली एक वीडियो लाया हूं विने दूबे जीगी जिसमें उन्होंने बताया कि हम एज अ मुसलिम हम लोग क्या क्या सह रहे हैं इंडिया में रहें हम लोगों के ओपर किस तरीके की चीजे हो रही है हम लो बिद आधाया है यह तो उन्होंने एक वीडियो बनाया है तो पहले उस वीडियो को देखते हैं और नहीं लग सबतों इस लोग कुछ जुरुकरते हैं आज का वीडियो लेकिन उससे लाइकर आप इस चैनल में आई हो तो Gabriel लाइक करो, सबस्क्राइब करो, शेर करो, और अगर आप लोगों को मेरी चैनल अच्छी लगती है, तो आप लोग मेरा मेंबर्शिप भी ले सकते हैं, क्योंकि मैं अन्भक की ओपर, बोधी मीडिया की ओपर, और जो भी इंडिया में जो भी हालात हो रहे हैं, उसके ओपर औ अपने उपर हो रहे हत्याचारों के न्याय पाने के लिए अपनी बच्चियों के खीचे हुए हिजाब को बचाने के लिए अपने लोगों को दूसरे कारण बताके गलत कारण बताकर मौब लिंचिंग में हत्या करने के बाद अपने घरों पर चलते हुए बुल्डोजर कि इस बारे में कोई गोधी मीडिया या कोई भी चीज में हमारे पर जो हो रहा है इसके बारे में कोई बात नहीं करना चाहता अगोशनी दिखाएगा कुछ-कुछ मिडिया वाले हैं लेकिन जो यूटूब पर मिलेंगे आपको इनकी तरह यह है अभिसार शलमा है यह लोग हमारे हमारे उपर जो जुलूम हो रहा है वो बताते हैं तो गाइस प्लीज यह वीडियो को लास तक जरूर देखना भी यह बहुत कुछ बताने वाले तो मैं वापी कि उन मुसल्मान भाईयों से क्या आपका जमीर आपका आत्मसनमान आपको चीक चीक कर नहीं पुकारता क्या वहीं है जिसके वंशजों ने पूरे विश्चों के अंदर कितने ही देशों पर कितने ही सदियों तक 200 साल 500 साल 800 साल तक राज किया जिनकी तर्वाले जब उठती अपने सामराज्य के लिए अपने ताकत के लिए अपने हिम्मत के लिए जाने जाते थे आज भारत का मुसल्मान दरदर की ठोकरे खा रहा है अपने सामने अपनी बेटियों के हिजाब कीचे जाने पर भी उन नेताओं के सामने गिड़ गिड़ा रहा है जिसको उसने बनाय अखिरेसी क्या मजबूरी है हमारे देश के मुसल्मानों की जो आज किसी न किसी राजनितिक दल, किसी न किसी चेहरे के जो पैर है उसके तलवे चाटते हुए दिकाई देता है माफ करिएगा मेरे शब्दों के लिए लेकिन ये हकीकत है मैं उन तमाम भारती मुसल्मानों से पूछना चाता हूँ कि वो नेटा जिनका आप दरी बिचाते हैं जिनके लिए कूर्सिया लगाते हैं जिसको आपने अपना माई बाफ, अपना वालिद, अपना रहनुमा बना कर रखा है ये उस समय कहां चले जाते हैं जब आपके घरों पर बुल्डोजर चला दिया जाता है उस समय ये कहां चले जाते हैं जब आपके कौम के एक लड़के को जूटे मामले में बेट से बांध कर सैक्रों की भीड मॉब लेंचिंग कर देती है ये लोग कहा गायब हो जाते हैं किस कोने में किस बील में मुझ चुपा का चिप जाते हैं जब आपकी बच्चियों के साथ बलातकार होता है अगर आप नया मांगे तो आप ही पर फैयार हो जाता है कि सारे नेता कहां मर जाते हैं, कहां शर्म से डूप जाते हैं, किस बील में चिप जाते हैं जब आपके मैं पैगंबर मुहम्मत साहब और नभी के खिलाफ अंगिनत अशलील अपत्ती जनक बात ही की जाती है तब कोई नेता कोई प्राजनेतिकदल आपके सपोर्ट में आपके साथ क्यों नहीं खड़ा होता अगर कोई मुसल्मान एक आवाज भी कर दे कि नहीं इस देश में गलत हो रहा है इसका करवाई होनी चाहिए तो उसे जेल में डाल दिया जाता है एक छोटा सा मुहावरा कहने वाला इंसान मुफ्ती आज गुजरात की जेल में कितनी महीनों से बंद है लेकिन वही नाशिक के एक संथ जो भगवा चोला पहने है उनके उपर देश भर में अपर यार लेकिन गिरफतारी नहीं होती कि पता है क्यों हो है क्योंकि आप कमजोर है आपके अंदर वो जजबा वो लड़ा कूपन खतम हो चुका है आप निर्भर है किसी नेता के दया पर अगर उस नेता को आप पर आपकी तरफ गाइस ये बात तो सही है कि हम लोगों के ओपर जो अभी हम लोग जो अभी सिट्वेशन पे गुजर रहे हम लोग अपने लिए इनका ये मतलब निय이कि आप उठो जगडा करो या कुछ ऐसा नहीं इनका मतलब पहलख अपना स्टैंड लो कि हर चीज में हम ही लोगों को खीचा जा रहा है इक स्टैंड हो ना पड़त है कि अगर हमारे नभी के ओपर किसी ने गलत चीज बोला है तो हम लोगों को उस पर खड़ा रहे ने लेकिन मैंने अभी देखा कि कितने ऐसे Muslims नेता है जो BGP को जोईन कर रहे उन लोगों से हाथ मिला रहे जो लोग ऐसे लोगों को सपोर्ट करते जो हमारे नभी के शांग में गुस्थाकी कर रहे हैं जो हमारे नभी के ओपर गलत बाते कर रहे उन लोगों को सपोर्ट कर रहे लेकिन ये Muslim नेता ये जा कि उन लोगों से हाथ मिलाते तो guys आपने समझ रहे कि हम लोग ने अपना स्टैंज कहीं न कहीं इन 10 साल, 11 सालों में हम लोगों ने खो दिया है तकलीफों पर दया आए और अपने दया की जो भीख है आपकी जोली में फेट दी तो आप नसीव बाले वरना मांगते रह जाए सड़कों पर आंदोलन करते रह जाए पुलिस टेशन का गिराव करते रह जाए कोई सुनवाणी नहीं है मैं पूछना चाहता हूँ कि आखिर ये तकलीफे ये जो हालात हैं ऐसे क्यों है अमारे देश में आपको भी समिधान ने उतना ही अधिकार दिया आपको भी समान नागरिप का अधिकार है आप भी उतने ही हिंदुस्तानी हैं जितना मैं हूँ लेकिन उसके बाद भी आपकी ऐसी क्या मजबूरी है कि किसी नेता के जूते साफ करने पड़ रहे हैं आपको मैं आज यहाँ किसी पार्टी किसी दल की बात नहीं करने वाला हूँ आप खुछ सोचिएगा कि आपके इस देश का मुसल्मान चाह क्या रहा है उसका सबसे बड़ा कारण पता है आपको क्या है आज आपकी जो हालात है वो ऐसे क्यू है वो आप खुद है मैं पिछले कितने ही मैंने भी आप लोगों को यही बोला कि जो यह अभी situation चेल रही है यह हमारे खुद के वज़े से तो देखो समझो इस बात को कि जो situation भी किसली भी हम लोग किसी को point of view नहीं मतब point नहीं कर सकते कि इस बंदे के वज़े या इसके वज़े क्योंकि आज हमारे नेता लोग यह बोला विने दुली जी सच में हमारे लिए बहुत आवास उठाते है इनके चैनल पर अबनो जाके देख सकते कि यह बहुत जादा हमारे लिए आवास उठाते तो हेट्स ओफ इनके लिए कि इन्होंने कुछ तो हमारे लिए सोचा जो हमारे मुस्लिम लोग हमारे लिए नहीं सोचते उन्होंने सोचा है हमारे लिए तो प्लीज देखो इस वीडियो को जो आपस में अपना रहनुमा बना सकते हैं लेकिन जैसे ही आपने बीच में से कोई नेता बनके आपकी आवाज उठाने लगेगा आप सम मिलकर उसका पैर खीच लेंगे ये सही बात है कि हम लोगों का कोई मुस्लिम निता अगर खड़ा होता है तो भाई हम लोग आपसी में बात लेते हैं दूसरे लोगों को बात नहीं जरूरत ही नहीं हम लोगों को क्या मालूम क्यों आज हम लोग इतना मतलब बिखर चुके हैं कि इस काम है पता है आज देश के अंदर जो विपक्ष है वो आपके साथ क्यों नहीं खड़ा होता है क्योंकि उसे पता है कि ये कहा जाएगा ये हमारे अलमा इसका कोई माई बाप नहीं है अगर हम भी हात नहीं देंगे तो इसका कोई आगा पीछा नहीं है आज ये confidence विपक्षी दलो को क्यों है सिर्फ आपकी वज़े से क्योंकि आप लोगों ने उनके अंदर ये विश्वास दिलाया है कि तुम ही माँ हो तुम ही बाप हो तुम ही हमारे खुदा हो तुम ही हमारे बगवान हो जो तुम हो तुम अगर हमारे सरक्षा करोगे तो हम तुमारे सरक्षन में जिंदा रहेंगे वरना हमारा कोई नहीं है क्या कभी विपक्षी दलो से आपने कॉलर पकड़ कर पूछने की हिम्मत की है कि मेरे घर पे बुल्डोजा चल रहा है तू क्या कर रहा है कभी आपने किसी भी नेता विपक्षी दलो को जिसको आप वोड देते हैं उसका कॉलर पकड़ कर पूछा है कि मेरी बेटी का हिजाब किचा जा रहा है बता तू क्या कर रहा है जब सवाल पूछना आता है तो आपके जीब पर आपके मूँ पर ताले लग जाते हैं पता है क्यों है यह सब यहाला क्यों पैदा हो रहे हैं क्योंकि कोई भी मुसल्मान किसी दूसरे मुसल्मान को ताकत वर या फिर आगे बढ़ते देखना ही नहीं चाहता है शायद यही कारण है कि सतर साल बाद भी आज आपका एक रहनुमा नहीं है जिन चुनकर OVC और बाकी ऐसे लोग उड़ते हैं लेकिन उसको भी बाचपा की वी टीम बता दिया जाता है लेकिन हाँ OVC साथ विचारे वो खड़े होते हैं वो इस चीज़ पर आवाज उड़ाते हैं लेकिन क्या होता है पता है हमारे कुछ मुस्लिम निता जो यह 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 पार्टी में चली गई है उन लोग उनको चुब इठा देते हैं या उन लोग उनका साथ नहीं देते हैं तो यह चीज़ बहुत होती है गाईस अगर मैं देश के 14 परतिशत मुसल्मानों से यानि की 25 करोड़ आबादी से अगर पूछू कि OVC और MIM को भाचपा की B टीम का तबका किस ने दिया है तो शायद ही कोई मुसल्मान बता पाएगा गूगल कर लीजेगा भारती जन्ता पार्टी की B टीम M.I.A.M. और OVC है यह स्टेट्मेंट देने वाले विपक्षी दल है जिसका आप आज पैर पकड़कर उसकी दया की भीग पर जिन्दा है ये प्रपोगेंडा चलाया ही इसलिए जाता है कि मुसल्मान एक जुप न रह पाए आपके कौम के अंदर वो ताकत है पूरा देश की एकोनॉमी वो चलाते हैं मैनत करते हैं मजदूरी करते हैं जिसचेटरब में वहाँ पर अपना पूरा जीजान लगा देते हैं लेकिन हार जाते हैं केवल एक जगह राजनीती में जी राजनिती वो जगह है जहाँ पर आपकी तकदीर लिखी जाती है लेकिर उसके बावजूद भी आप अपना रहनुमा नहीं बना पा रहे हैं आपको किसी अक्लेश यादो, किसी मम्ता बेनर जी, किसी राहूल गंधी की जुरत पड़ती है और वो उस समय गायब हो जाते हैं जब आपके घरों पर बुल्डोजर चलती है, आपके बिटिया का हिजाब ठीचा जाता है क्या पाइदा ऐसे नेता का, जो आपके मुसीबत में ही ना दिखाई थी अपने बीच ते नेता पैदा करिये, रहनुमा पैदा करिये, और वादा है मेरा अगर आपने ये बदाव अपने अंदर लाया, अपने अंदर ये एक जूटता लायी ना इस देश के अंदर कभी भी मुसल्मानों को लेकर कोई अपशब्द नहीं कह पाएगा इस पूरी दुनिया के अंदर अगर आप सबसे बड़ी चीज देखेंगे तो आप खुद अपने खुदा से दूर हो चुके हैं अगर मैं आज पूछू कि कितने लोग ऐसे हैं जो पांच वक्त की नमाज पढ़ते हैं तो बहुत किने चुने चुने चुननदा हाथ उपर उटेंगे कि हम पांच वक्त के नमाजी हैं बगी सब लोग बाहर हैं जिस खुदा ने जिस उपर वाले ने आपको पूरी दुनिया दिया पूरी ताकत दिया आपको अच्छा परिवार दिया रहन सांद दिया निवाला दिया पेड़ दिया एक शुक्रिया अदा करने का आपके पास वक्त नहीं है। एक शुकरान की नमाज होती है शुक्रिया की नमाज होती है। आस तक बहुत कम मुसल्मान को पता होगा किस तरह की नमाज में शुक्रिया भी हुआ विक। जो हमारी मस्जिदों को तोड़ा जा रहा है जो भी ये हो रहा है क्यों क्योंकि हम हमारी मस्जिद में जाई नहीं रहे आज का यूथ जो मुस्लिम यूथ है वो मॉडल बन रहे उनको रील्स करना है उनको गाने बनाना है उनको Reels पे वीडियो चाहिए, उनको मॉडल बनना है उनको follower से ये ठीक है, एक तरीका ये भी ठीक है कुछ भी करो, लेकिन नमाज को मत छोड़ो, उनका भी वही कहना है नमाज को मत छोड़ो, एकता मत छोड़ो, ठीक है कितने मुसलमान ऐसे हैं, जो अबने अभी, अबने मौंमध, अअबने निवान को त staple कहते हैं कि तूने ये जिंदेगी भी तो निवाला दिया आप नमाज से दूर रोते जा रहे हैं आप दीन से दूर रोते जा रहे हैं और यही कारण ऐ आप banking का आजब मैं नाइट प्लबों में जाता हूँ तो पता है हम आपे साथ प्रतिशत मुस्लिम लड़के आते हैं लड़कियां आती हैं पार्टी करने और दारू पी रहे है देखियो अब भी मैंने आपको बोला कि मतलब हम लोग तो सी मॉडल बनना है हमको एक अच्छा कपड़ा चाहिए हमको सच्चाई नहीं देक्ना, हमको कुछ नहीं देखना है बस हमको कपड़ा पेड़ना हमको रीज बनाना हमको यह करना हम लोगा इसी में भरवा जाएगा ऑए इसफें होरम बताया गया है तो इसकी नहीं जुनररिशन आज अज अपने आपको पाटी और दारू पीने में अपने आपको गुर्वान्वित मैसूस करता है हाथ में दारू का ग्लास शरीर के अंदर दारू उसके बार आप कहता है कि नहीं हम मुसल्मान है जिसका इमान ही नहीं बचा जिसको पुरान पर विश्वास नहीं खुद बनाए गई है। आप जब अपने अल्ला से दूर होंगे, अपने नमाज से दूर होंगे, अपने अंदर बताए हुए कुरान के उन तुमाम तरीकों से दूर होंगे तो उपर वाला तो बदला लेगा ही। यहाँ पर दल का मतलब है सुन्नी हो, 24 हो, शिया हो, एहले हदीस हो, मिन्स कुछ भी हो, लेकिन वो मुस्लिम होना चीए, आज तो हम लोग ने अपने आपको बाट दिया, कि नहीं बंटा ही, यह तो सुन्नी है, नहीं भाई, यह तो हिंदी है, क्या, 24 है, नहीं भाई, यह तो यह तो प्लीज, यह चीज को भी थोड़ा देखो, मजबूत स्किती में भारत के अंदर आएंगे, अने था अगला 20 साल, 50 साल, तो मैं अंधेरे में ही देख रहा हूं, कि भारत के जो मुसल्मान है, वो यह तो राहुल गांदी के दया की भीद पर पलेंगे, या खले शाद यह तो नेता अपने बीच का पैदा करिये, अपने लोगों के बीच का करिये, ताकि आपके मुसीबत में आपके साथ खड़ा रह सके, मैं यह बात इसलिए कह रहा हूं, क्योंकि मैं लगातार देश के अंदर देख रहा हूं, मेरे जो मुसल्मान भाई है, उनका आत्म बिना गोली के भी, एक सुपीर कपड़ा पैना दोती और उपर एक तन दखा हुआ नंगा इंसान, जिसे हम मुसल्मान इसलिए कि आप लोगों पूरा वीडियो देखा, सबसे पहले तो इस वीडियो का लिगा आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग इस चन कुल भरास है, तो आप लोग अपनी कमेंट सेक्शन आपके पास है, आप लोग उसमें निकाल सकते हैं, तो मैं मिल तो अपने चनल के नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, बाई, अलाफेश